दोस्तों मुझे एक भाई का कमेंट आया हुआ है कि अगर बिल के अंदर मां खरगोश ने बच्चे दे दिया है तब कैसे जाने कि उसने सभी बच्चों को दूध पिलाया है या नहीं और कितने बच्चों को बिल के अंदर जन्म दिया है। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में कम्प्लीटली यही सब कुछ देखने और जानने वाले हैं कि अगर खरगोश बिल के अंदर बच्चे दे देती है तब हमें क्या करना चाहिए, कैसे बच्चों की केयर करनी है और कैसे मादा खरगोश की। तो गाइज अगर आप भी एक रैबिट लवर हैं और आप भी कहीं जमीन पर मिट्टी के अंदर अपने मादा खरगोश को बच्चे देने के लिए रखते हैं तो इस वीडियो से आज आपकी काफी हेल्प होने वाली है। तो गाइस सब कुछ देखने और जानने के लिए इस वीडियो में बने रहिए हमारे साथ एंड तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं R K pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस मैं रैबिट से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ रैबिट से रिलेटेड कुछ न कुछ नया और जेन्युइन देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइज अगर आप अपने प्रेग्नेंट खरगोश को कहीं मिट्टी में रखे हुए हैं और वो बच्चे देने के लिए बिल बना रही है या बना चुकी है तब आप उसकी सिक्योरिटी का ज़्यादा ध्यान दें, जिससे वहाँ शिकारी जानवर जैसे सांप, चूहे, कुत्ता, बिल्ली, नेवला या फिर चींटियां वगैरह उसके बिल के आसपास या अंदर आ जा ना सके। और मां खरगोश को बिल बनाते समय उसके पास सूखी हुई नरम घास या फिर रुई यानी काटन वगैरह रख दें, जिससे वो बिल के अंदर उसे ले जाकर अच्छे से नेस्टिंग कर सके और अंदर बच्चों को उसी पर जन्म भी दे। गाइस ये काम आपको उसके बच्चे देने से पहले और बिल बनाते समय जरूर करना है, जिससे जब वो बिल के अंदर बच्चों को जन्म दे तब उन्हें किसी शिकारी जानवर का खतरा ना हो और वो घास और रुई से बनी नेस्ट पर आराम से रहें। माँ खरगोश को बच्चों को जन्म देने के बाद माँ खरगोश ने बच्चों को दूध पिलाया है या नहीं, ये सोचकर आपको जरा भी घबराना या टेंशन नहीं लेना। बस आपको सिर्फ और सिर्फ माँ खरगोश के डाइट को मेंटेन करना बहुत ही जरूरी है, जिससे वो अच्छे से खाना पीना कर सके। जब वो अच्छे से खाना पीना करेगी तब उसको दूध भी अच्छे से जनरेट होगा और वो खुद ही बच्चों को टाइम टू टाइम अपने हिसाब से दूध पिला देगी। और गाइस अब आपके दिमाग में एक बात और घूम रहा होगा कि कैसे जाने कि बिल के अंदर माँ खरगोश ने कितने बच्चे दिए हैं। तो गाइस इसके लिए भी आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है। बस आपको थोड़ा खुद पर पेशेंस रखना है, काबू रखना है और जल्दबाजी बच्चों को देखने की ना करके थोड़ा सा आपको वेट करना है, कम से कम बारह से पंद्रह दिन का। उसके बाद माँ खरगोश खुद ही बच्चों को बाहर ले आएगी। गाइस जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, बच्चे जब कुछ बड़े हो जाएंगे तब वो खुद ही बाहर निकलने लगेंगे खेलने कूदने के लिए। इसी तरह से।
फिर आपको खुद ही पता चल जाएगा कि कितने बच्चे हैं। बस आपको थोड़ा वेट करना है बस। और गाइस जल्दबाजी में आकर आपको बच्चों को बाहर निकालने की गलती नहीं करनी है, वरना बच्चों को नुकसान पहुंच सकता है। और अगर मां खरगोश नाराज हो गई तब वो अगर बच्चों को दूध नहीं पिलाएगी तब भी आपको काफी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो गाइस अगर आपकी भी मादा खरगोश बिल बना रही है या बिल के अंदर बच्चे दिए हुए हैं तब आपको जरा भी घबराना या टेंशन नहीं लेना है, बस उसे सिक्योर करके रखना है। तो गाइस मुझे लगता है कि अब आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। आपके यार दोस्तों के पास भी रैबिट है तो उन्हें भी शेयर कीजिए, जिससे ये जानकारी उनको भी मिल सके। और गाइज आपके मन में रैबिट से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमें बिंदास कमेंट करें, हो सकता है अगला वीडियो आपके कमेंट पर ही हो। और गाइज अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए, हमारे चैनल से जुड़े रहें, हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल और जेन्युइन वीडियोज लेकर आते रहेंगे। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।